नमस्कार दोस्तों, मौसम की ताज़ा खबरों में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी अभी बड़ी खबर लेकर के आ रही rajasthan mausam vibhag, भारतीय मौसम विभाग के अनुसार ये मौसम में बहुत ही बदलाव आ चुका। अब राजस्थान में मानसूनी बारिश की संभावना बनी हुई है। अगर बात करें दोस्तों 19, 20 और 21 इन तीनों डेटों में मध्यम व भारी बारिश की संभावना बनी हुई है। अगर बात करें दोस्तों 19 और 20 इन दोनों डेटों में पूर्वी जिलों में येलो अलर्ट जारी कर रखा है, जबकि पश्चिम राजस्थान में ग्रीन जोन दे रखा है, यानी मौसम बिल्कुल साफ रहने वाले, हल्की मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। जबकि बात करें दोस्तों 21 अगस्त की, तो 21 अगस्त को संपूर्ण राजस्थान में ही ग्रीन जोन दे रखा, यानी मौसम है जो बिल्कुल कमजोर स्थिति में बने हुए, कुछ ही जिलों में हल्की बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के अनुसार जान लेते हैं मौसम में जो किस प्रकार रहने वाला है, आगामी दिनों में बारिश होगी या नहीं, जानेंगे मौसम विभाग के अनुसार।
कर लेते हैं इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जानेंगे जिले बाय जिले कि मौसम है जो किस प्रकार बना हुआ है और किन किन जिलों में वार्निंग दे रखी है, यानी मौसम में बहुत ही बदलाव आ चुका है। तो बात कर लेते हैं दोस्तों 19 अगस्त की जो स्थिति बनी हुई है किस प्रकार बनी हुई है, साथ ही साथ बात करेंगे दोस्तों 20 और 21 इन तीनों डेटों में जो मौसम है जो रहने वाला है किस प्रकार रहने वाला जान लेते हैं मौसम विभाग के अनुसार। तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं 19 अगस्त की जो स्थिति बनी हुई है संपूर्ण राजस्थान में मध्यम व निम्न बारिश देखने को मिलेगी। तो जान लेते हैं दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार किस प्रकार मौसम रहेगा, यानी पश्चिमी राजस्थान में तो मौसम बिल्कुल साफ रहने वाले हैं, यानी ग्रीन जोन दे रखा है, जबकि पूर्वी राजस्थान में हल्की मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले पश्चिमी राजस्थान की बात करें दोस्तों हनुमानगढ़, श्री गंगानगर और इधर से चूरू और नागौर और बीकानेर इन जिलों में हल्की बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है, जबकि जैसलमेर और बाड़मेर, जोधपुर और जालौर इन जिलों में मौसम बिल्कुल साफ रहने वाले हैं, यानी तेज धूप कड़क बाप बेहद ही गर्मी पड़ने की संभावना बनी हुई है। जबकि बात करें दोस्तों इधर से यूपी से सटे हुए जिले दोस्तों और इधर से एमपी से सटे हुए जिले दोस्तों इन जिलों में हल्की बूंदाबांदी देखने को मिलेगी, क्योंकि दोस्तों पूर्वी जिलों में मौसम में है जो हल्की बूंदाबांदी देखने को मिलेंगे। जैसे बात करें दोस्तों इधर से झुंझुनू, सीकर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, दौसा, जयपुर और अजमेर और टोंक इन जिलों में मौसम में जो हल्की बूंदाबांदी देखने को मिलेंगी। मौसम सुबह से साफ रहकर दोपहर बाद स्थिति में बदलाव भी आ सकता है। बात करें दोस्तों बारा, कोटा, बूंदी, झालावाड़, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर, सिरोही, राजसमंद, पाली आदि जिले दोस्तों इन जिलों में हल्की मध्यम बारिश ही देखने को मिलेगी, क्योंकि मौसम है जो येलो अलर्ट तो जारी कर रखा है, लेकिन दोस्तों मानसूनी बारिश कमजोर बने हुए हैं, यानी हल्की मध्यम बारिश ही देखने को मिलेगी। तो जान लेते हैं दोस्तों अगर बात करें दोस्तों कि 20 अगस्त की जो स्थिति बनी हुई है किस प्रकार बनी हुई है और किन किन जिलों में वार्निंग दे रखी है, तो जान लेते हैं मौसम विभाग के अनुसार कि 20 अगस्त की जो स्थिति बनी हुई है किस प्रकार बनी हुई है। तो जानेंगे मौसम है जो बदलाव है या नहीं। तो दोस्तों 20 अगस्त को वही स्थिति बनी हुई है, लेकिन दोस्तों निम्न व मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है, क्योंकि दोस्तों इधर से मध्य प्रदेश से सटे हुए और इधर से यूपी से सटे हुए ऑरेंज अलर्ट जारी कर रखा, वह हरियाणा में भी मौसम में बदलाव आ चुका और मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। जबकि दोस्तों इन हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर और चूरू और नागौर इन जिलों में हल्की बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है और बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, जालौर और जोधपुर ये मौसम बिल्कुल साफ रहने वाले हैं, हल्की मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है।
सुबह से मौसम बिल्कुल साफ रहेंगे, तेज धूप कड़क व बेहद ही तापमान रह सकता है। जबकि बात करें इधर से झुंझुनू, सीकर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, दौसा, जयपुर, अजमेर, टोंक आदि जिले दोस्तों इन जिलों में हल्की व मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। जबकि बारा, कोटा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, झालावाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, सिरोही, राजसमंद, पाली, उदयपुर इन जिलों में मध्यम व न्यून बारिश देखने को मिलेगी। तो अब बात कर लेते हैं अब बात कर लेते हैं दोस्तों इकतीस इक्कीस अगस्त की जो स्थिति बनी हुई है किस प्रकार बनी हुई है जान लेते हैं दोस्तों। मौसम विभाग के अनुसार इक्कीस जो स्थिति बनी है बहुत ही कमज़ोर स्थिति बनी हुई है, यानी फिर से मानसूनी बारिश है जो बहुत ही कमज़ोर स्थिति बनी हुई है, यानी मानसून है जो फिर से कमज़ोर पड़ चुके हैं दोस्तों। यानी संपूर्ण राजस्थान में ही ग्रीन जोन दे रखा, मौसम बिल्कुल साफ रहने वाले हैं, तेज धूप कड़क व बेहद ही तापमान रहने की संभावना बनी हुई है दोस्तों। लेकिन दोस्तों इन जिलों में हल्की बूंदाबांदी देखने को मिलेगी। इधर से हरियाणा और यूपी से सटे हुए जिले दोस्तों इन जिलों में हल्की बूंदाबांदी देखने को मिलेगी, जैसे हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, इधर से झुंझुनू, सीकर, अलवर, भरतपुर और यही जिले दोस्तों इन जिलों में हल्की बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है। वैसे मौसम बिल्कुल साफ रहने वाले, यानी तेज धूप कड़क और बेहद ही तापमान रहने वाला दोस्तों। पूर्वी राजस्थान व पश्चिमी राजस्थान में ही अगर कोई भी न्यूज़ अपडेटिंग आएगी तो हम आपको तुरंत अवगत कराएंगे इस चैनल के माध्यम से।